मेरे प्रिय साथियों नमस्कार। आशा है कि आपकी तैयारी कंप्लीट हो गई होगी। तनाव मुक्त होकर के परीक्षा दीजिए, सफलता अवश्य मिलेगी। दोस्तों, मेरा पिछला वीडियो आपको ज्ञान देगा, किंतु आज का जो वीडियो है वह आपको दिशा देगा। मैं कोई महात्मा नहीं हूँ कि प्रवचन देने जा रहा हूँ। मेरी बात यदि किसी को बकवास लगे तो मत सुनिए, कोई बात नहीं है, क्योंकि यह वीडियो दिशाहीन व्यक्ति के लिए नहीं है। यह वीडियो सिर्फ उनके लिए है जो इस परीक्षा में सफल होना चाहते हैं। मैं जो बताने जा रहा हूं ध्यान से सुनें। आज के दो दिन बाद आपको परीक्षा में बैठना है। इस दो दिन में आप क्या करें क्या ना करें यह जानना बहुत ज़रूरी है। इस पर मैं चर्चा करने वाला हूं। परीक्षा में समय की बचत कैसे करें, इस पर अभी मैं चर्चा करने वाला हूं। किस प्रकार ओ एम आर भरें कि कोई गलती न हो, इस पर अभी चर्चा करने वाला हूं। और परीक्षा में प्रवेश पत्र के अलावा और क्या-क्या लेकर के जाएं, इन सारी चीज़ों का मैं अब संक्षेप में चर्चा करने जा रहा हूं। दोस्तों, इस पर संक्षेप में चर्चा करने के पहले जो बातें हैं थोड़ा सा आप गौर से सुनें, बहुत गौर से सुनें। आज से आप कुछ भी नया मत पढ़िए, जो पढ़े हैं उसी की पुनरावृत्ति करें, क्योंकि नया के चक्कर में पुराना भी भूल सकता है, इसलिए केवल रिवीजन करें। इस बात को नोटिस कर लीजिए दोस्तों। दोस्तों, कई लोगों के साथ ऐसा होता है कि जो प्रश्न आप जानते हैं समय के अभाव में वह छूट जाता है। वे लोग जो गलती करते हैं वह आपको नहीं करना है। सबसे पहले ओ एम आर सीट पर अनुक्रमांक आप भर लीजिए, प्रश्न पुस्तिका संख्या, विषय कोड, प्रश्न पुस्तिका की श्रेणी माने ए बी सी डी की श्रेणी की आपका मतलब आपकी प्रश्न पुस्तिका है, आवेदित वर्ग, परीक्षा की तिथि आदि सब सूचना बड़े ध्यान से भरें, बड़ी इत्मीनान से भरें, ताकि इसमें कोई गलती ना हो, क्योंकि अगर यह गलत हो गया तो दिक्कत हो जाएगा। इसलिए बॉक्स में सब चीज़ों को एंट्री करने के बाद, ये जो चीज़ें आप ऊपर जो कॉलम दिया होता है, वर्ग जो दिया होता है, उसमें एंट्री करने के बाद उसके नीचे जो दिया गया गोला होता है ना, उस गोले को पेन से काला करने से पहले पेंसिल से छोटा-छोटा बिंदी लगा लीजिए, ठीक है ना। उसके बाद उसे ध्यान से चेक कर लें कि जो ऊपर आप एंट्री किए हुए हैं उसके नीचे का ही गोला आप काला करने जा रहे हैं ना। जब एकदम कंफर्म हो जाए उसके बाद जो आप बिंदी लगाए हैं उस गोले को काले ब्लैक पेन से आप काला कर दीजिए, ठीक है।
उसके बाद ओ एम आर सीट भरने के बाद, ठीक है, ओ एम आर सीट भरने का मतलब उसमें जो सूचना अंकित जो ऊपर मैंने बताया हूँ वो भरने के बाद आप क्या करें, पेंसिल से जो प्रश्न आपको कन्फर्म है उसे टिक करते जाएं। ध्यान दें कि अभी गोले को नहीं भरना है। कुछ लोग ये करते हैं, तुरंत टिक करते हैं, गोले को भरते जाते हैं, तुरंत टिक करते हैं, गोले को भरते जाते हैं। दोस्तों, कभी कंफ्यूजन में इस तरह का हम गलती कर बैठते हैं कि हम टिक कुछ और करते हैं और गोला कुछ और भर देते हैं। वो गलती आपको नहीं करना है, ठीक है ना। अच्छा, सभी लोग सबसे पहले 125 प्रश्नों तक टिक करते जाएं, जो आपको आ रहा है, जो कन्फर्म उसको आप टिक करते जाएं। अब काला पेन उठा लें, उसके बाद टिक किए गए प्रश्नों को एक बार पुनः ध्यान से पढ़ें कि जो प्रश्न आप कन्फर्म किए हुए हैं वो सही है कि ऐसा तो नहीं कि आप जल्दबाजी में कुछ दूसरा टिक कर दिए हैं। जब आप आश्वस्त हो लें तब उसका से गोला को काला कर लें। और यह काम जो है कि आप एक से डेढ़ घंटे में कर डालिए, माने सरसरी निगाह से क्वेश्चन नंबर एक से लेकर के 125 तक जो कन्फर्म उसको पहले आप भर लीजिए। मेरे कहने का आशय यह है। उसके बाद जो प्रश्न आप छोड़े हैं उसे पुनः पढ़ें, दिमाग पर जोर दें, शायद उसका उत्तर याद आ जाए, तब उन प्रश्नों को फिर से टिक कर लें, ठीक है। और पुनः आश्वस्त होने के बाद उसे काला कर लें। यह काम आप 15 मिनट में कर लें। टाइम मैनेजमेंट बहुत जरूरी है दोस्तों, परीक्षा में टाइम मैनेजमेंट पर विशेष ध्यान दीजिएगा, नहीं तो बहुत पश्चाताप करना पड़ेगा। उसके बाद आपको क्या करना है, अब शेष जो 15 मिनट आपके पास जो बच रहा है उसमें आपको क्या करना है, जिन प्रश्नों के उत्तर आपको बिल्कुल नहीं पता है, ऐसा हो सकता है कि दो चार पांच प्रश्न ऐसा हो जो कि आपको नहीं पता है, उसका संभावित उत्तर भरें। ध्यान दें, कहीं से अगर दिमाग पे जोर डालें शायद कहीं से उसका उत्तर फिर दोबारा याद पड़ जाए, या फिर नहीं याद पड़ता तो आपको लगता है कि चलो ये बी तो नहीं है, हो सकता है सी डी में हो, ऐसा फिफ्टी फिफ्टी का चांस, तो आप उसको भर लें और उसे भाग्य के ऊपर छोड़ दें, क्योंकि इस एग्जाम में माइनस मार्किंग नहीं है, इसलिए आप कोई भी प्रश्न अधूरा मत छोड़िए, ठीक है। परीक्षा में क्या क्या लेकर के जाना है इसे आप ध्यान दीजिए, हालांकि वो तो लिखा हुआ है, प्रश्न पत्र के महत्वपूर्ण निर्देश में लिखा हुआ है, आप उसको देख लीजिए, लेकिन उसके अलावा मैं कुछ चीज़ बता रहा हूँ। प्रश्न पत्र के अलावा दो काला मोटी लीड वाला पेन लीजिएगा, पतली लीड का पेन लीजिएगा तो गोला काला करने में समय लगेगा, मोटा लीड का पेन आता है, आप जानते भी हैं।
उसको ले लीजिएगा। कम से कम दो पेन आप लीजिएगा, कहीं एक आध न चले, कहीं फंस गया तो दिक्कत हो जाता है, इसलिए दो पेन आप ले लीजिएगा। एक पेंसिल ले लीजिएगा, एक रबर ले लीजिएगा। पेंसिल रबर क्या करने के लिए, टिक करने के लिए, गोला को थोड़ा थोड़ा इंगित करने के लिए कि सही मेरा है कि नहीं, ऐसा कुछ बिंदी लगाने के लिए वो ज़रूरी है। पहचान पत्र सबसे ज़रूरी है, पहचान पत्र मत भूलिएगा। कोई भी एक आईडी ले लीजिएगा, चाहे आधार कार्ड हो चाहे कोई भी वोटर आईडी जो भी हो आपका ले सकते हैं। एक आध फोटो ले लीजिएगा, हालांकि ये ज़रूरी नहीं है ले जाना साथ में, लेकिन रख लें तो बढ़िया रहेगा। कभी-कभी ऐसा होता है कि कहीं किसी कारणवश मांग लिया जाता है तो फिर ए, साथ में रहता तो बढ़िया रहता। मैंने एडवांस की मैं बात कर रहा हूँ, वह ये ऐसा नहीं कि वह ज़रूरी है, ठीक है ना दोस्तों। इतना काम आप अवश्य कर लीजिएगा और निश्चित है कि आपको सफलता मिलेगी। दोस्तों, आपसे हमारा जो रिश्ता अब तक बन चुका है, यह कच्चे धागे का रिश्ता नहीं है मित्रों, यह भावनात्मक रिश्ता है। आप मेरे एज ग्रुप के अनुसार शायद हो सकता है मुझसे बड़े हैं तब मेरे आदरणीय अग्रज हो सकते हैं, अग्रजा हो सकती हैं। अगर आप उम्र में मुझसे थोड़ा छोटे हैं तो मेरे प्रिय अनुज या अनुजा हो सकते हैं। और चूंकि मैं एक इंटरमीडिएट कॉलेज में हिंदी के प्रवक्ता पद पर कार्यरत हूँ, इस दृष्टिकोण से अगर आप मेरे स्टूडेंट के एज में हैं तो शायद आप मेरे स्टूडेंट भी हो सकते हैं। रिश्ता आप जो जोड़ें हमें कोई एतराज़ नहीं है। बस मैं ईश्वर से यही प्रार्थना करना चाहता हूँ या हमेशा प्रार्थना करता भी हूँ कि आपकी सफलता यहाँ मिले, आप सफल हों, बस यही मैं चाहता हूँ, ठीक है। और जो यह रिश्ता बन गया दोस्तों ना, यह एक भावनाओं का रिश्ता है और भावनाओं का रिश्ता कभी टूटे नहीं टूटता है, ठीक है ना। हो सकता है कि आपका सिलेक्शन होने के बाद शायद आपको प्रैक्टिस सेट न पढ़ना पड़े, वीडियोज़ न देखना पड़े, हो सकता है आप मेरे चैनल पर न हो। मेरे, मेरी बात समझिएगा मैं क्या कहना चाहता हूँ। तो ऐसा नहीं कि आपके लिए मेरे हृदय में कोई स्थान नहीं है, कोई दुआ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि ये हम लोग कमर्शियल रिलेशन नहीं बनाए हुए हैं, ये व्यवसायिक रिश्ता नहीं है कि आप मेरे चैनल पे हैं तो ही मेरे प्रिय हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। आप मेरे हमेशा प्रिय हैं, क्योंकि यहाँ से अगर आपको कुछ लाभ मिल रहा है तो मेरा जीवन धन्य हो रहा है, क्योंकि मैं मनुष्य होने का जो एक हमें ईश्वर ने मनुष्य के रूप में जो अवतार दिया है, शायद ये कहीं ना कहीं सफल हो रहा है, मैं किसी दूसरे के काम आ रहा हूँ, ठीक है दोस्तों। हाँ, इतना ज़रूर है कि इसके बाद मैं इस चैनल पर बहुत सारा ऐसा भी कंटेंट डालने वाला हूँ जो किसी न किसी रूप में आप मेरे साथ बने रहेंगे, या मैं विश्वास दिलाता हूँ कि आप बने रहेंगे, आपको मैं छोड़ नहीं सकता हूँ, ठीक है। हाँ, लेकिन सफल होने के बाद आप शायद जो भी लोग आपके साथ हैं, आप कह सकते हैं कि यार GYANKOSH Education channel का कंटेंट बहुत अच्छा है, तुम उसको देख लो, वहाँ से हमें सफलता मिली है, तुम्हें भी मिल सकती है। अगर ऐसा हो जाए तो आपके अलावा जो और भी लोग हैं आपके माध्यम से उनका भला हो, तो आपका भी मनुष्य होने का जो एक ईश्वर ने जो मनुष्य बनाया है उसका एक लाभ मिल जाएगा और जीवन सार्थक हो जाएगा। यही मेरा उद्देश्य है, ठीक है। परीक्षा में आप सब लोग सफल हों, मैं दिल से दुआ करता हूं। आप अपने पर विश्वास करें, किसी पर विश्वास करने का आवश्यकता नहीं, खुद पर विश्वास करें, भयमुक्त होकर के परीक्षा दें। इतना माने कि जो मैं तैयार किया हूं इसी में से आएगा, इसके बाहर नहीं आएगा। इतना विश्वास अगर आप कर लेंगे ना तो दोस्तों इस परीक्षा में सफल होने से आपको कोई नहीं रोक सकता है। माँ वीणा वादिनी, माँ सरस्वती की कृपा आप पर बनी रहे। मैं प्रभु से प्रार्थना करता हूं कि आपका यहाँ एक सीट सुरक्षित हो जाए। इन्हीं सब दुआओं के साथ, शुभकामनाओं के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। हम लोग फिर आगे मिलते रहेंगे।